तो नेचुरल रिसोर्स में क्या क्या आता है? नेचुरल रिसोर्स में ये होता है कि वो सारे संसाधन जो प्रकृति हमें देती है। तो रिसोर्स को हम ऐसे डिफाइन कर सकते हैं या संसाधन को ऐसे डिफाइन कर सकते हैं कि या तो प्रकृति उसे हमें दे रही है या हम खुद उसे बना रहे हैं। तो वो सारी सा, और सारी चीजें जिसे सब्सटेंस कह रहे हैं, एनर्जी यानी जहां से हमको एनर्जी मिलेगी, क्योंकि हम कुछ, हमारा शरीर तभी चलेगा या जानवरों का शरीर तभी चलेगा जब एनर्जी मिलेगी। पेड़ तभी जी पाएंगे जब उनको सूरज की एनर्जी मिलेगी। और जितने भी ऑर्गेनिजम्स हैं छोटे से लेकर बड़े तक, जो हमारे लिए, इंसान के लिए वेलफेयर का काम करते हैं। वेलफेयर मतलब हमको खाना पीना संसाधन से मिलता है, हम गाड़ी चलाएंगे तो हमको संसाधन चाहिए, है ना। तो हम लोग सबके सब डिपेंडेंट हैं कहीं ना कहीं, हर ह्यूमन, हर आदमी और जितनी जो भी चीज जिसमें जिंदगी है, पेड़ों में भी जिंदगी होती है, तो जितनी भी हैं वो सबके सब डिपेंड किस पे करते हैं? वो सारे के सारे इन संसाधनों पे डिपेंड करते हैं। तो इसमें क्या क्या आ जाता है आपका? देखिए, इसमें वाटर आ जाता है, पानी, जमीन आ जाता है, लैंड, ये आप जो देख रहे हैं सॉइल, इसमें ले आइए लैंड सॉइल, रॉक आ गए, पत्थर आ गए आपके, इसमें फॉरेस्ट आ गए, जंगलात, इसमें जानवर आ गए, ये एनिमल्स आ गए, फॉसिल फ्यूल्स हो गए जिसको हम ऑयल वगैरह कह रहे हैं, ऑयल जिससे क्रूड ऑयल जिससे हमारा क्या बन रहा है, सारे जो पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स है, चाहे आप डीजल की बात करें चाहे पेट्रोल की बात करें, ये सब इसी से तो बनते हैं। और मिनरल्स हो गए, यानी जो आपको पत्थर मिलते हैं या ऐसे संसाधन मिलते हैं जिसका आप उपयोग कर सकते हैं। natural resources इसलिए हम कह रहे हैं क्योंकि ये बेसिस है, जिंदगी इसी से जी जाती है। यानी एक जिंदगी, एक पूरे अर्थ में, विश्व में जिंदगी इसी से चलती है, बेसिस है, इसके बगैर नहीं चल पाएगी, क्योंकि हम इससे जीते हैं, सर्वाइव करते हैं। इन resources, इन संसाधनों के या इन सब चीजों के बगैर हम जी नहीं सकते, राइट। तो ये जो natural resources हैं, इनको या तो हम डायरेक्टली ले सकते हैं, डायरेक्टली हम इसको ले सकते हैं, या हमको ये इनडायरेक्टली भी मिलता है। तो डायरेक्टली और इनडायरेक्टली का मतलब क्या होता है? जैसे हम क्या है, ह्यूमन बीइंग, हम सीधा का सीधा फॉरेस्ट पे डिपेंड होते हैं। हम यानी कि फॉरेस्ट पे किस लिए डिपेंड होंगे? हम फॉरेस्ट पे डिपेंड होंगे अपने खाने के लिए, फूड के लिए, ठीक। बायोमास, बायो मतलब बायो जहां भी शब्द आएगा इसका मतलब पृथ्वी से रिलेटेड है, या सॉरी बायोलॉजी से रिलेटेड है। जियो होता है बायो, जियो मतलब पृथ्वी, ध्यान रखिएगा, जिस भी शब्द के साथ जियो जुड़ गया पृथ्वी हो गया। ऐसे जिसके साथ बायो जुड़ गया मतलब आप समझ लीजिए इसमें जीने वा, जीने वाले लोगों के बारे में बात हो रही है। तो बायोमास और हेल्थ यानी आपकी जो आपका शरीर है, रिक्रिएशन, हमको आनंद भी चाहिए और जिंदगी में हमको लग्जरी भी चाहिए, आराम भी चाहिए। तो फॉरेस्ट हमारे काफी सारी चीजों में मदद करते हैं। एक तो क्लाइमेट को रेगुलेट करते हैं, यानी जो क्लाइमेट है, अब अगर आप देखें कि अगर आप डेजर्ट में जाएंगे तो वहां आपको आपको कैसे पौधे मिलेंगे? आपको जो भी पौधे मिलेंगे उसमें कांटे होंगे, और कांटे क्या करते हैं? वो पानी को बचाते हैं। तो क्लाइमेट का, पर्यावरण का रेगुलेशन वो इन्हीं के तहत होता है। अगर पेड़ नहीं रहेंगे तो फ्लड आएगा, यानी अगर पेड़ हैं तो पेड़ क्या करते हैं? अपनी जड़ों से मिट्टी बांध के रखते हैं, पानी को रोकते हैं। तो अगर बाढ़ आती है उसको रोकते हैं। अगर बहुत बड़ा स्टॉर्म आ रहा है तो बहुत सारे यहाँ पेड़ खड़े हैं, तो आंधी तूफान को ये रोक लेंगे। इसी इसी तरीके से एक न्यूट्रिएंट साइक्लिंग, यानी कि जो न्यूट्रिएंट है उनको, न्यूट्रिएंट मतलब ये होता है कि भाई हम हमारे शरीर को या जानवरों को जो चीज चाहिए, पोषक तत्व जिसे कहते हैं, पोषक, तो उसकी उसको बनाना, दोबारा बनाना, रिसाइकलिंग, साइक्लिंग कह सकते हैं आपको। तो ये जो resources हैं वो सारे इसमें आते हैं। अब कई ऐसे resources हैं जो हम बनाते हैं, ह्यूमन बींग्स बनाते हैं, ठीक, और ये जो ह्यूमन बींग्स बनाते हैं उसको हम आर्टिफिशियल रिसोर्स कहते हैं। तो दो तरीके के रिसोर्स हो गए, एक नेचुरल हो गए जो हमें पृथ्वी देता है, यानी कि हमारी मदर अर्थ देती है, और आर्टिफिशियल है इसका मतलब जब जब से हम पैदा, जब से हमारी सिविलाइजेशन शुरुआत हुई है तब से ये आर्टिफिशियल resources बन रहे हैं। जैसे बायोगैस, जितना भी डंग होता है, डंग मतलब जो भी वेस्ट मटेरियल होता है, वो अगर एक जगह डाल दिया जाए और उसके बाद आप देखेंगे कि इस जगह डाल दिया जाए तो गैस निकलती है, इससे केमिकल रिएक्शन होते हैं। इलेक्ट्रिसिटी हो गई, इलेक्ट्रिसिटी अब ये इसके बगैर हमारी लाइट नहीं जलेगी, फैन नहीं चलेगा। प्लास्टिक हो गया, आजकल सब जगह प्लास्टिक यूज होता है। तो ये सब किसके द्वारा बनाए गए हैं? ये सब बनाए गए हैं हमारे द्वारा। तो natural resources जो पृथ्वी हमें देती है और बाकी जितने भी चीजें हमने बनाई है अपने कंफर्ट के लिए, वो किसमें आ जाता है? वो आर्टिफिशियल resources में, संसाधनों में आ जाता है। तो मैं आपको बताया बता रहा था कि पेड़ों की जरूरत कितनी ज्यादा है। सबसे पहले यह है कि पेड़ जो है वो कार्बन डाइऑक्साइड जो हम छोड़ते हैं या जानवर छोड़ते हैं उनको लेते हैं और ऑक्सीजन प्रोड्यूस करते हैं। ऑक्सीजन के बगैर तो हम जी नहीं पाएंगे। बायोडाइवर्सिटी का मतलब ये होता है कि भाई जितने भी फ्लोरा एंड फौना है, चाहे पेड़ पौधे हों चाहे जानवर हो, वो जंगलों में ही रहते हैं या पेड़ों के आसपास रहते हैं, या पेड़ उनके लिए बहुत जरूरी है। और जितनी भी हमारी सर्विसेज हैं, जितना भी जो खाना हमें वहां से मिलता है, सारी चीजें हमको तो वहीं से मिलती है। और जैसे मैंने आपको कहा कि जंगल बहुत सारी चीजें हमें देते हैं, चाहे आप कहें कि भाई कोई आदिवासी लकड़ी से अपना खाना बनाता है उसके लिए वुड चाहिए। इसी तरीके से अगर आपको बहुत अच्छे फर्नीचर बनाने हैं तो लकड़ी आपको फॉरेस्ट से मिल रही है। मैनमेड resources, वो resources जो इंसान बनाता है। तो ये सारे मैनमेड resources है, सीढ़ी हो गया, कप हो गया, टीवी हो गया, फ्रिज हो गया, जो आपके कालीन है, रग्स जिसे हम कहते हैं वो है, तो ये तमाम कैप हो गया, तमाम चीजें इसमें दिख रही हैं आपको, वो सारी हमने बनाई हुई है। तो जो प्राकृतिक संसाधन है उनके अलग अलग प्रकार हैं, यानी कि कई काफी सारे फॉर्म में आते हैं।
तो
ये सॉलिड हो सकते हैं, लिक्विड हो सकते हैं, गैस हो सकते हैं, यानी कि ठोस हो सकते हैं, बहते हुए हो सकते हैं, या फिर गैसियस फॉर्म में हो सकते हैं। अच्छा, इसमें ऑर्गेनिक और इनऑर्गेनिक भी होता है, जैव अजैव भी होता है, जो जैविक पदार्थ से बनते हैं, जो अजैव पदार्थ से बनते हैं। ऐसे मेटालिक और नॉन मेटालिक, धातु अधातु, जो धातु जैसे मेटल्स होते हैं, लस्टर होता है उसमें, अच्छे कंडक्टर होते हैं इलेक्ट्रिसिटी को, मेटालिक होते हैं, बाकी नॉन मेटालिक होते हैं। तो अगर आप यहां देखें जो लैंड resources हैं और जो हमने अलग अलग natural resources की बात की, उसमें ये सारे आते हैं। लैंड resources की जहां तक बात है कि हम जमीन, लैंड रिसोर्स मतलब जमीन और इस ये जो संसाधन है, इसका हम क्यों उपयोग करते हैं? एक तो हम खाना इसमें पैदा करते हैं, यानी हमारा जितना भी एग्रीकल्चर होता है वो एग्रीकल्चर कहाँ हो रहा है? इन जमीन में तो हो होगा, लैंड में ही होगा। और इसके अलावा रिक्रिएशन है, अगर आप खेलना चाहते हैं तो आपको एक ग्राउंड चाहिए, यहाँ आप खेलेंगे। बहुत सारी चीज़ है, जैसे आपको बिल्डिंग बनानी है, कोई स्टेडियम बनाना है। लेकिन हमारे पास एग्रीकल्चर, कृषि क्षेत्र और नॉन कृषि क्षेत्र, ये सब जो है लिमिटेड है, इसको हम बढ़ा नहीं सकते, क्योंकि जो हमारी पृथ्वी है उसका तो एक सरफेस एरिया है, उससे ज्यादा तो हम जा नहीं सकते, है ना। तो अगर आप लैंड resources के बारे में देखें तो रोड भी उसी पे बनती है, घर भी उसी पे बनते हैं, बिल्डिंग्स भी उसी पे बनती है। अगर आप गोल्फ खेलना चाहते हैं वो भी जमीन पे ही होगा। आपको और भी तमाम की चीजें, जैसे ये आप देख रहे हैं एग्रीकल्चर हो रहा है यहाँ पर, या फिर पशुपालन हो रहा है, सब जमीन पे ही होगा। फॉरेस्ट resources क्या क्या होते हैं? फॉरेस्ट resources जो है वो जंगल, फॉरेस्ट मतलब जंगल। और आप अगर आज से कुछ साल पहले देखते, जब उन्नीस सौ सैंतालीस में जब पार्टीशन होता है तो तकरीबन 35 करोड़ जनसंख्या थी। अब कितनी हो गई है? 135 करोड़ से ऊपर जनसंख्या हो गई है हिंदुस्तान की, 35 से 135 करोड़। उस जमाने में भी गरीबी थी, उस जमाने में भी ये था कि भाई बहुत सारा पॉपुलेशन है, किस तरीके से ये चीजें यूज की जा रही है। अब हम 135 करोड़ हैं, तो फॉरेस्ट कम हो गए हैं। फॉरेस्ट जंगल क्या होता है? ये एक नेचुरल है, प्राकृतिक रूप में आता है अपने आप खुद। फॉरेस्ट या जंगलों की बात ये होती है कि इनको कुछ करना नहीं पड़ता, ये अपने आप सेल्फ सस्टेनिंग है, अपने आप ये मैनेज करते हैं। और हम इसको कैसे कैटेगराइज करते हैं? कैटेगराइज ये है कि आपको बड़े बड़े ऐसे ऐसे लंबे लंबे वृक्ष दिखाई देंगे और जमघट दिखाई देगा इनका। तो वर्टिकल स्ट्रक्चर यानी आप ट्रीज की बात कर रहे हैं या पेड़ों की बात कर रहे हैं, तो इससे जो लकड़ी निकलती है उसे आप क्या क्या नहीं कर सकते। रेलवे के कोचेस इससे बना, रेलवे के जो कोचेस चलते हैं वो किस पे चलते हैं? लकड़ियों पे चलते हैं, है ना। लोहा यहां पर है, रेल, उसके बीच में क्या लगाते हैं आप? प्लैंक्स जो लगाते हैं वो लकड़ी के होते हैं। मतलब छोटी से छोटी से बड़ी बड़ी से बड़ी जगह भी आपको लकड़ियां मिल जाएगी। जैसे आपका बोट बनते हैं आजकल, वैसे तो आजकल एल्यूमिनियम वगैरह के हो गए हैं, हल होते थे पहले, तो सारी चीजें होती है। इसके अलावा अगर आप थोड़ा सा दूर दराज में निकल जाएं तो ये जो लकड़ियां हैं यही यूज होती है खाना बनाने के लिए। और जो ठंडे इलाकों में चले जाएं तो लोग इन लकड़ियों को जलाते हैं अपने आप को वार्म रखने के लिए, गर्म रखने के लिए, सिगड़ियां जलाते हैं। तो कोई भी चीज की बात करें, tannin, gum, drugs, spices, insecticide, waxes, honey, horns, musk, ivory, hide, जितने भी हैं वो कहां से आते हैं? वो जंगल में रहने वाले फ्लोरा और फौना से आते हैं। फ्लोरा क्या हो गए? फ्लोरा मतलब पेड़ पौधे जो फ्लावर देते हैं। फौना क्या हो गया? ये जानवर हो गए। तो सब यहीं से आता है। तो ये सारे जो मैंने नाम लिए, जैसे आप एक आध दो बताता हूं, जैसे शहद हो गया या आपकी जो मेडिसिन हो गई, और इसके अलावा इंसेक्टिसाइड, कोई भी आप वैक्स की बात करें, मोम की बात करें, तो ये सारी की सारी चीजें वहीं से आती हैं।
वाटर resources, वो संसाधन जो हम पानी, जिसमें पानी होता है, पानी की बात हो रही है यहाँ पे, है ना। तो वाटर यानी कि पानी, अगर आप देखें तो ये कुल मिला के पूरे ग्लोब का, अगर इस तरीके से मैं पृथ्वी बनाऊं तो थ्री क्वार्टर्स, तीन चौथाई भाग, यानी पचहत्तर प्रतिशत से भी ऊपर हमारा जो पूरा अर्थ है उसमें क्या है? पानी पानी है। और पानी ही पानी पचहत्तर प्रतिशत बहुत बड़ा अमाउंट होता है, बहुत बड़ा नंबर होता है। पूरा का पूरा अर्थ सरफेस पचहत्तर प्रतिशत पूरा, या थ्री फोर्थ कहेंगे, थ्री फोर, थ्री क्वार्टर्स, ये पूरा अर्थ सरफेस में पानी ही पानी है। और पानी अगर आप सोचें, आप खाने के बगैर तो नहीं रह सकते कुछ दिन तक, तो पानी के बगैर कैसे? पानी के बगैर तो आप शायद चार घंटे पांच घंटे भी नहीं रह पाएंगे, एकदम गला सूख जाता है। खाने के बगैर आप रह सकते हैं। तो वाटर resources में क्या आता है? वाटर resources में आपकी ये नदियां आती हैं, आपके लेक्स आते हैं, लेक्स तालाब जिसे हम कहते हैं, ओशंस आते हैं, साथ हमारे महासागर हैं। इसके अलावा जो जमीन के नीचे है, ग्लेशियर्स है या जमीन के नीचे पानी है, वो भी सब इसमें आता है। और पानी के बगैर तो एग्रीकल्चर ही नहीं हो सकता, एग्रीकल्चर नहीं हो सकता, यानी कृषि नहीं हो सकती। इंडस्ट्रीज अगर आप देखें तो इंडस्ट्रीज में पानी की बहुत जरूरी जरूरत होती है। आपके घर में नहाने धोने के लिए, खाना बनाने के लिए, थोड़ा आनंद लेने के लिए आपको जरूरत पड़ती है। और जितनी भी एनवायरमेंटल एक्टिविटीज हैं, चाहे आप पेड़ों को देखें उनको पानी चाहिए, सबको, जानवरों को सबको पानी चाहिए। मिनरल resources क्या होते हैं? मिनरल का मतलब यह होता है खनिज। तो वो खनिज जो आपको जमीन के ऊपर या जमीन के नीचे मिलते हैं, और वो खनिज बहुत जरूरी होते हैं कई चीजों के लिए। ये अपने आप में सॉलिड, लिक्विड, गैस फॉर्म में मिलते हैं आपको। अर्थ क्रस्ट का मतलब ये होता है जो पृथ्वी है ना, इसकी जो ऊपरी परत है, इस ऊपरी परत, परत को हम अर्थ क्रस्ट कहते हैं। यहां पे ये मिलता है। और सबसे बड़ी बात ये अपने आप ही बनता है, इसमें हमारा कोई रोल नहीं होता, अपने आप बनता है, राइट। तो अगर आप देखें कि कुछ समय के एक अंतराल होता है कि खनिज बनने में, एक पत्थर होगा उसको खनिज बनने में हजारों साल लग जाते हैं, कई कई समय, बहुत सारा अंतराल लगता है इसमें। अब ये जो खनिज आप लेते हैं उससे आप बहुत अच्छी अच्छी चीजें बनाते हैं, यूजफुल हैं, प्रॉफिटेबल कहते हैं इसको। आप देखिए जेम्स बनाते हैं हम, जेम्स क्या होते हैं? जैसे जो कान की बाली है, चाहे आप सोना ले लें, चांदी ले लें, सब क्या है, ये मिनरल ही तो है एक तरीके से। तो मिनरल resources अगर मैं आपको यहां कुछ दिखाऊं तो कुछ है जैसे गैलेना, जैस्पर, ये सब आपने सुने होंगे, डोलोमाइट, एम्बर, ये खनिज तत्व हैं। अब जो मिनरल्स हैं या ये कहें कि जो खनिज तत्व है ये नॉन Renewable है। अब आप बोलेंगे ये जब प्राकृतिक रूप में आ रहे हैं तो फिर नॉन Renewable कैसे हो गए? नॉन Renewable मतलब ये होता है कि जो अपने आप, Renewable मतलब ये होता है जो जो कभी खत्म नहीं होंगे, या फिर ये कहें कि अपने आप अपने आप को जनरेट कर लेते हैं, जैसे हवा, पानी, ये सब। नॉन Renewable मतलब ये होता है एक बार आप खा गए, एक बार आपने यूज कर लिया तो वो दोबारा नहीं आएंगे। तो आप कहेंगे मिनरल्स तो प्रकृति दे रही है, फिर कैसे नॉन Renewable हुआ? ये इसलिए क्योंकि इसको बनने में हजारों साल लगते हैं, जो मैंने अभी आपको बताया। चाहे आप लोहा ले, कॉपर ले या एल्यूमिनियम ले, जो भी आप ले। और नॉन मेटल्स में क्या आते हैं? ये सब धातु है। धातु में कुछ प्रॉपर्टी होती है, इलेक्ट्रिसिटी ये कंडक्ट करते हैं, लस्टर हो, लस्टर होता है इसमें, और इनको ये मैलेबल होते हैं, डक्टाइल होते हैं, वायर बना सकते हैं इनको, पतली शीट में आप पतली शीट्स बना सकते हैं इसकी। नॉन मेटल में ऐसा नहीं है। तो ये सब जितने मैंने बताया ना, इसमें धातु में मेटल भी है, नॉन मेटल भी है, और इन सबसे बहुत अच्छी अच्छी चीजें निकाली जाती है। जैसे नमक आप जो खा, खाते हैं, जिप्सम, क्ले, मिट्टी, सैंड, रेत, इसके अलावा फॉस्फेट्स, राइट। और कई ऐसे जो मिनरल्स होते हैं उनमें आपको केवल एक ही, यानी कि सिंगल आइटम, सिंगल चीज मिल जाएगी। यानी मिनरल्स बेसिकली क्या होता है, पत्थर से आता है। ये पत्थर में बहुत सारी चीज होंगी, इसमें से एक चीज निकल के आती है। तो मिनरल का अगर मैं आपको क्लासिफिकेशन दिखाऊं ये खनिजों का, तो मेटेलिक होता है। मेटेलिक मतलब जिसमें जो मैंने प्रॉपर्टी बताई वो होती है। नॉन मेटेलिक मतलब जिसमें प्रॉपर्टी नहीं होती, इसी से हम कैटेगराइज करते हैं। कई सारे एनर्जी मिनरल्स होते हैं जो एनर्जी देते हैं, मतलब कोल अगर जलाएंगे आप तो एनर्जी मिलेगी, कोयला है बेसिकली ये। पेट्रोलियम, नेचुरल गैस, ये सारी क्रूड ऑयल से आती है, जिससे आपकी गाड़ियां चल रही हैं, ये सब चीजें आपके एनर्जी मिनरल्स में आते हैं। बाकी मेटालिक तो मैंने आपको बता दिया, जिसमें आयरन होता है वो फेरस कहलाता है, और नॉन फेरस जिसमें आयरन नहीं होता है। और कई ऐसे प्रेशियस होते हैं जो हम हाथों में, उंगलियों में, कान में, नाक में इसमें पहनते हैं, और बाकी और चीजों में भी यूज होते हैं। फूड resources, फूड मतलब होता है खाना। अब खाने का संसाधन क्या हुआ? जो भी चीज हम खाने की तरह यूज करते हैं, मतलब हम अपने इससे एनर्जी पाते हैं, खाते हैं। और ये केवल हमारे लिए नहीं है, हम हिंदुस्तान केवल ह्यूमन के बारे में ना सोचें, पृथ्वी में बहुत सारे ऑर्गेनाइज ये ऑर्गेनिजम्स हैं। चाहे आप लायन की बात करें, शेर की बात करें, या फिर किसी कीड़े मकोड़े की बात करें, छिपकलियों की बात करें, सब ऑर्गेनिज्म, सबको खाना चाहिए। और प्लांट यानी कि जो वृक्ष है, ये सबसे इंपॉर्टेंट, सबसे इंपॉर्टेंट आपके रिसोर्स है खाने के। और ये कौन, प्लांट्स कौन खाता है? आपके हर्बीवोरस खाते हैं और ऑमनीवोरस खाते हैं। तो हर्बीवोरस ऑमनीवोरस क्या हो गया? पहले बता दूं कि कार, सबसे पहले होता है हर्नीवोरस, हर्बीवोरस। ये वो है केवल केवल वेजिटेरियन होते हैं, केवल घास और पत्ते खाते हैं। और कार्निवोर होते हैं जो केवल गोश्त खाते हैं, ये ये कभी भी घास या पत्ते नहीं खाते। ऑमनीवोरस जो होते हैं ये दोनों खाते हैं। जैसे इंसान जो है वो भिंडी की सब्जी भी खाएगा और चिकन भी खाएगा, वो ऑमनीवोरस होता है। तो जो हर्बीवोरस और ऑमनीवोरस है, जैसे मैंने आपको समझाया, उनके लिए प्लांट जरूरी है। जो एनिमल और बर्ड है, यानी जो मैंने कहा ना ह्यूमंस, ह्यूमंस को मत देखिए, आप ये भी देखिए कि जानवर और पक्षी भी तो हैं। तो बहुत सारे जानवर और पक्षियों को कार्निवोरस खाते हैं, जैसे हम लोग खाते हैं, मुर्गी भी तो पक्षी होती है। ऑमनीवोरस वो भी ऐसे हैं जो दोनों खाते हैं। तो एग्रीकल्चर जो कृषि है, वहीं से हमको, चाहे आप वीट की बात करें, वीट मतलब गेहूं, चाहे राइस की बात करें, कहां से आता है ये? एग्रीकल्चर से। कृषि जब करेंगे तभी तो आएगा ये। तो एग्रीकल्चर ही से ही हमको फूड रिसोर्स मिलता है, और फूड रिसोर्स का एग्जांपल आप यहां पर देख रहे हैं।
एनर्जी resources क्या होते हैं? जैसे मैंने आपको पहले एक भी दिखाया, एनर्जी resources वो होते हैं कि वो एक बार आपने गर्म किया इनको, मैं आपको बताऊंगा इसमें Renewable Non Renewable आएगा, इसलिए मैं ये लेके आया हूं। एनर्जी resources वो होते हैं जिनको हम जलाते हैं। अगर ये एनर्जी resources हैं, इसको हम जलाएंगे तो ये जल के एनर्जी प्रोड्यूस करेगा। इस एनर्जी का से हमारी बहुत सारा काम होता है। ये गर्मी पैदा करेगा, पावर पैदा करेगा, चीजें आपकी जो गाड़ियां चलती है पेट्रोलियम से पैदा चलती है, गैस से चलती है, इलेक्ट्रिसिटी से चलती है, ठीक। तो पांच फंडामेंटल सोर्सेज हैं एनर्जी के। कौन कौन सा? देखिए न्यूक्लियर फ्यूजन। न्यूक्लियर फ्यूजन कहां होता है? जो हमारा सन है, सूरज, वहां पर न्यूक्लियर फ्यूजन फ्यूजन होता है। इसमें क्या होता है कि जो न्यूक्लियस में, या कहें कि न्यूक्लियस के अंदर दो चीजें मिलती है, अभी मैं डिटेल में नहीं जाऊंगा, बस समझ लीजिए कि जो यहाँ न्यूक्लियस की बात चल रही है, एक एटम होता है उसके अंदर न्यूक्लियस होता है, उसमें दो जो पार्टिकल है वो मिल रहे हैं, सोलर एनर्जी वहां से मिलती है हमें। इसके अलावा जो ग्रेविटी है, अर्थ और मून के कारण, मतलब हमारे पृथ्वी और मून के कारण ग्रेविटी है, ये भी एक एनर्जी का सोर्स है। न्यूक्लियर फिशन है जिसमें क्या होता है कि दो पार्टिकल जो है वो आपस में, या जो एक पार्टिकल है दो भाग में टूटता है। अब इसमें भी डिटेल में नहीं जाएंगे, बस समझ लीजिए न्यूक्लियस में होता है। इसके अलावा जो हमारा अर्थ है उसके अंदर भी तो एनर्जी है। अगर आप देखें कहीं ऐसे कुल्लू मनाली जाएंगे तो वहां आपको गरम गरम पानी या धुआं निकलता हुआ दिखाई देगा। जमीन के नीचे भी तो एनर्जी है। इसके अलावा जो केमिकल बॉन्ड्स हैं, यानी हम जिसको कोवेलेंट और आयोनिक बॉन्ड कहते हैं, उनमें भी एनर्जी है। तो आज जितनी भी एनर्जी आ रही है वो आ रही है फॉसिल फॉसिल फ्यूल से। फॉसिल फ्यूल क्या हो गया? जैसे आपका ये ऑयल से जो बनता है, basically crude oil. Crude oil से क्या बनता है? आपका पेट्रोलियम बनेगा, डीजल बनेगा, ये सारी चीज सारी जो है पेट्रोल से आपकी गाड़ियां चलती है, डीजल से गाड़ियां चलती है, ट्रेन चलती है, सारी चीजें इससे चल रही हैं। तो फॉसिल फ्यूल सबसे इंपॉर्टेंट। फॉसिल फ्यूल मतलब ये होता है जो जीवाश्म होता है, यानी कोई जानवर और पेड़ हजारों लाखों साल पहले जो मरे होंगे वो तब्दील हो गए प्रेशर टेम्परेचर के कारण जमीन के नीचे। तो जो फॉसिल फ्यूल्स हैं उनके साथ एक बहुत कहें डिसएडवांटेज है, क्योंकि वो नॉन Renewable है। नॉन Renewable का मतलब क्या हो गया कि भाई वो एक बार आपने यूज कर लिया दोबारा नहीं आएंगे। तो आप ये देखिए नॉन Renewable यहां मैंने दिखा रखा है, क्रूड ऑयल हो गया, न्यूक्लियर हो गया, चाहे कोयला हो गया, नेचुरल गैस हो गया। वैसे नेचुरल गैस यहीं से आती है, और जहां भी आपको पेट्रोलियम के डिपॉजिट या क्रूड ऑयल के डिपॉजिट मिलते हैं उसके ऊपर आपको नेचुरल गैस मिलती है। तो बेसिकली ये एक तो सबसे बड़ी बात है कि दोबारा नहीं आएंगे, और सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि ये हमको नुकसान पहुंचाते हैं। कोई भी पेट्रोलियम या कोई भी डीजल से चलने वाली गाड़ी, उससे निकलता है धुआं, और जो धुआं जाता है वो इंसान को नुकसान पहुंचाता है। natural resources यानी कि जो प्रकृति हमें देती है उसको हम दो कैटेगरी या दो श्रेणियों में बांट सकते हैं। इसमें आता है Inexhaustible resources और एक होता है Exhaustible resources. एग्जॉस्ट का मतलब होता है खत्म होना, तो जो खत्म नहीं होगा वो Inexhaustible हो गया, और जो खत्म हो जाएगा वो हम Exhaustible resources में लाते हैं। कहने का मतलब अगर हम इंसान हैं और इंसान अगर यूज कर रहा है, कंज्यूम कर रहा है resources को, संसाधन को, और वो खत्म कभी भी नहीं होंगे, तो उनको हम कहते हैं कभी खत्म ना होने वाले, यानी Inexhaustible. जिसमें आपका सोलार रेडिएशन हो गया, यानी कि जो सन से एनर्जी आती है, ऐसी हवा, हवा में भी एनर्जी होती है, विंड पावर कहते हैं हम। ऐसे टाइड यानी जो हमारी लाटाएं आती है, वेव्स आती है, सी वेव्स, उसमें पावर होती है। और टाइडल एनर्जी, वाटर पावर, ये सारा वाटर पावर से ही तो आप हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करते हैं। Exhaustible resources क्या होते हैं? जो खत्म हो जाएंगे। कहने का मतलब ऐसे resources या ऐसे संसाधन जो केवल लिमिटेड क्वांटिटी में है। जैसे मान लीजिए आपके पास दो चॉकलेट है, एक चॉकलेट ये, एक चॉकलेट ये। अब आप अगर इसको खा लेंगे और इसको भी खा लेंगे तो आप दोनों खा लेंगे तो खत्म हो जाएगा। इसकी क्वांटिटी है एक नम, इसकी लिमिटेड क्वांटिटी है, यानी आपके पास वो नंबर है, और ये समय के साथ इसका जब कंजम्पशन हम कर रहे हैं, इसको हम उपयोग कर रहे हैं, तो कंटिन्यू अगर इसका यूज करते रहेंगे तो ये खत्म हो जाएगा। जैसे कोल, अभी जो कोल है यहां जो आप चित्र देख रहे हैं, ये कोल एक लिमिटेड अमाउंट में, हमें इसका अमाउंट पता है क्योंकि ये कैसे बनता है, इसका एक तरीका है जो हजारों सालों से लकड़ी परिवर्तित होती है, फिर उसके बाद उसका कोयला बनाया जाता है। तो अगर हम इसे यूज करेंगे तो आगे जाके खत्म हो जाएगा। तो अगर इसका अंतर पता करने की कोशिश करेंगे तो Renewable एनर्जी और Non renewable एनर्जी में यह होता है कि Renewable और नॉन Renewable इसकी एक और श्रेणी बन जाती है, और उसको हम यहां देख लेते हैं। तो Renewable और नॉन Renewable में क्या हुआ? पहली चीज यह है कि जो renewable resources होते हैं या Renewable सोर्सेज होते हैं, रिन्यू का मतलब क्या होता है? रिन्यू का मतलब यह होता है कि जो दोबारा बन जाएंगे। नॉन रिन्यू का मतलब क्या हुआ कि दोबारा नहीं बन पाएंगे। कहने का मतलब कि renewable resources जो हमेशा अवेलेबल रहेंगे, जैसे पानी है, पानी कभी खत्म नहीं होगा, पानी का अमाउंट लिमिटेड है, आप यूज करिए, किसी न किसी फॉर्म में ये चेंज होता है, ये आप एक जगह से दूसरी जगह परिवर्तित हो, हो जाता है, लेकिन खत्म कभी नहीं होगा। लेकिन इसमें भी दिक्कत है। दिक्कत यह है कि एक जगह आप देखते हैं इसकी बाढ़ आ जाती है, कहीं ड्रॉट हो जाता है, सूखा पड़ जाता है, पानी की भारी किल्लत है। जैसे आप पेड़ देखिए या आप फॉरेस्ट देखिए, अब जो फॉरेस्ट थोड़ा सा पार्ट अगर इसका हट गया तो यहां पर अपने आप पेड़ उग जाएंगे। लेकिन कई ऐसे Renewable resources हैं जो अपने आप को रीजनरेट कर सकते हैं, उनको हम Renewable नहीं कहते, उनको हम नॉन Renewable कहने लगते हैं। उसका कारण यह है कि वो बहुत सारे सालों से बने हुए हैं, वो बनेंगे लेकिन उनको बहुत समय लग जाता है।
तो कई ऐसे Exhaustible resources हैं जो जो Exhaustible मतलब जो खत्म हो जाएंगे या खत्म कर दिए हमने हमने खत्म कर दिए, तो वो प्रकृति उसे अपने आप रीजनरेट कर देगी। जैसे मैंने अभी अभी आपको पेड़ों का एग्जाम्पल लिया, बायोमास का एग्जाम्पल लिया, तो फॉरेस्ट है, जंगल में अगर पेड़ और पौधे देखें तो वो खत्म हो जाएंगे अगर आपने उनको जला दिया, काट दिया। लेकिन अगर आपने उस जगह का उपयोग नहीं किया, मतलब मान लीजिए ये खाली जगह छोड़ दी और यहाँ का यहाँ के सारे पेड़ काट दिए, कुछ समय आप बाद देखेंगे अपने आप यहाँ पर पेड़ उग जाएंगे। लेकिन अगर आपने इस जगह का पेड़ काटा और यहां पर आपने बिल्डिंग बना ली, कोई बिल्डिंग वाला काम कर लिया या कंस्ट्रक्शन का वाला काम कर लिया, तो ये फॉरेस्ट आपका या ये जंगल आपका हमेशा के लिए चला जाएगा। क्लियर हो गया? अब renewable एनर्जी सिस्टम्स, जो Renewable मैंने कहा कि भाई ऐसे जो अपने आप को खुद रिन्यू कर लेते हैं, वो ऐसे resources का उपयोग करते हैं, संसाधन का, जो बार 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 रिप्लेस हो जाते हैं, हमको उसमें कुछ करने नहीं करना पड़ता और वो पोल्यूटिंग भी नहीं होते, ज्यादा प्रदूषण भी नहीं फैलाते हैं। जैसे आप ये सोलर एनर्जी ले लीजिए, जो आपकी वेव्स होती है उसमें जो एनर्जी होती है जिसको हाइड्रो पावर कहते हैं, पत्ती फूल हो गया, जियोथर्मल हो गया जो जमीन के नीचे की जो गर्मी है, ऐसी हवा हो गई। तो हाइड्रो पावर, सोलार, विंड और जियोथर्मल, जो जियो जियोथर्मल का मतलब होता है, जियो मतलब होता है पृथ्वी, थर्मल मतलब होता है गर्मी, तो पृथ्वी की जो अंदर गर्मी होती है, तो ये Renewable resources में आ गए। अब Non renewable resources में क्या आ गए कि एक बार आपने उसका उपयोग कर दिया या उसको उसका कंजम्पशन कर दिया तो इतने आसानी से वो दोबारा नहीं बनेंगे। हवा को आपने ले लिया, जैसे हवा लिया, ठीक है, तो कार्बन डाइऑक्साइड आप बाहर निकालेंगे, कार्बन डाइऑक्साइड प्लांट लेंगे, उसको ऑक्सीजन कर देंगे। तो कहने का मतलब हवा कभी खत्म नहीं होगी, लेकिन जो Non renewable resources हैं वो खत्म हो जाएंगे, डिस्ट्रॉय हो जाएंगे। जैसे फॉसिल फ्यूल हो गया, फॉसिल फ्यूल क्या होते हैं, जैसे आपका तेल हो गया। अब फॉसिल फ्यूल में अगर आप क्रूड ऑयल की बात करेंगे तो उसी से सारा पेट्रोलियम, डीजल, ये सब उसी से बनता है। Minerals minerals non renewable category में क्यों डाल रहे हैं? क्योंकि एक पत्थर को एक खनिज बनने में, मिनरल मतलब होता है खनिज, तो इसको खनिज बनने में हजारों साल लग जाते हैं, एक आध दिन में नहीं बनता ये। अच्छा, Non renewable resources में एक और कैटेगरी कर सकते हैं आप, एक इनऑर्गेनिक होता है, एक ऑर्गेनिक होता है, जो जीवित कहें जीवाश्म यानी जीवित चीजों से बनता है। जैसे मान लीजिए पेड़ मर गए, पेड़ गिर गया और बहुत सालों बाद उसका क्या होगा, जानवर मर गए, उसके बाद बहुत सालों के बाद क्या होगा, वो ऑर्गेनिक हो गया। लेकिन अगर हम कहें कि इनऑर्गेनिक, तो इनऑर्गेनिक मतलब वो जिसका मतलब होता है जो नॉन लिविंग थिंग से आता है, जो जिंदा नहीं थे, कभी जिंदा नहीं थे, उससे जो अगर आप कोई चीज मिलती है आपको, वो इनऑर्गेनिक कैटेगरी में आ जाएगा। जैसे आपका ये मिनरल मैं बता रहा हूं आपको, विंड, लैंड, सॉइल, रॉक्स, ये सारे नॉन non renewable resources हैं और ये इनऑर्गेनिक है।